नमस्कार, वेदर अनालिसिस साथ है, हुँछ उपायल, आपणे अम कही रहा चीए कि चौमासू विदाय लए रहुँचे, वर्साद भी नाथी पड़ी रहो अने विदाय लए रहुचे, पर वर्साद थोड़ा समय पचितो पड़वान होचे, हवामान निश्नांत नू मानि अने हवामान विभाग नू मानिये, तो ओक्टोबर ना पहलू अठवाड़ियो जे हसे, तैमा एटलो बदो वर्साद नहीं पड़े, पर दस तारिक पची थी वर्साद पड़वानी शरुआत थाचे, त्यारे अल्रेडी एक लो प्रेसर सिस्टम बने ली छे, ये जो रिक आज गती थी मध्यप्रदेश तरफ आगडवदे, अने मध्यप्रदेश ना विस्तारों मा एनी असर थाई, तो जैनी असर गुजरात मा देखा से, आज नी त्रेस तारीक अने आजे पन गुजरात मा क्या ये वो वर्साद नथी पड़े, सैटेलाइट मैप जोता आपने ख्याल आवे कि वर्साद नी संभावना आओ, खाली दक्षिन गुजरात मा अमुक विस्तारों माज, आप आमा आवी छे बिजे क्या इज वर्साद नी कोई संभावना ना थी, ना कज मा वर्साद नी संभावना, ना सौरास्र मा वर्साद नी संभावना, उत्तर गुजरा तो गुजरात मा वर्साद आवी शके चे बाकी तो गुजरात मा कोई वर्साद अत्यार आवानी संभावना आओ नथी देखा थी एम पड कोई स्थिती नथी बदलाए रही एटले गुजरात मां 3G तारीक सुधी तो आवे कोई वर्साद नी संभाव ना हो सेटलाइट मैप जोता नथी राखती हवामान विभाग नी आगाहियों नी मानिये तो पन अत्यारे क्या वर्साद नथी पड़वानी संभावना ने क्या इपन पड़शे तो इस आमाने छुटो शवाय वर्साद पड़ी शके चे चार तारीक नी पड़ा स्थिती चे चार तारीके पड़ क्या वर्साद नथी आपड़े जे सिस्टम नी वात करता हता यह शिस्टम क्या पहुँची चे पड़वानी संभाव ना हो इटले गुजरात मा पड़े नी कोई असर नहीं देखाए हवे आना पच्छी नी जे सिस्टम बने छे एनी असर थाई शके जे पात तारिक सुधी जो ये तो सेटलाइट मैप मा केंज नती देखा तो के गुजरात मा के ने आसपास पन के वर्साद पढ़तो है हवामान विभाग सु आगाही करे छे जो ये हवामान विभाग नी आगाही प्रमाने आदनी त्री स्तारी करने आजे क्या वर्साद नी संभाव नाओ छूटो छवायो सामाने वर्साद पढ़े हशे तो बनास कांठा साबर कांठा नी आसपास वर्साद देखाई रहो चेटे संबाव नाओ, हवामान विभागे आजना दिवस माटे, आपी अती, बिजे क्या इज वर्साद नी संबाव नाओ, अत्यार पूर्ती नथी, अपपा माँ आवी, इटले, पहलू जो अठवाडियो छे ओक्टोबर नू, त्यारे कोई ज वर्साद पडशे वी संबाव नाथी आत्रीज तारिक नी स्थिती, अने त्रीज तारिके क्या इलर्ट पन नथी, अपपा माँ आवी, नो वर्निंग छे त्यारे तो, पहली तारिक नी स्थिती जो ये ऑक्टोबर नी पहली तारिके क्या वर्साद नी संबाव नाचे के ने, हवामान विभाग नी आगाही प्र पर अब ना क्या वर्सात नती देखाई रहो पड़ हवामान निश्णान तम्माला काका नू मानी आपड़े तो ए प्रमाने 10 तारीक ने आसपास एक सिस्टम बनवानी चे अने इस सिस्टम ना कारणे गुजरात मा वर्सात पड़ी शके चे ए सिस्टम स्ट्रॉंग पन था श अब अमान विभाग रोज यागाही करतुओं चे आगाही प्रमाने आगामे पांच दिवस के वर्सात रह से इस साम पड़ी यागले दो दिन में रादर थनश्रम अक्टिविटी हो सकता है क्यूंकि कापी सारे मैस्चर पड़ाये और हीटिंग भी है इसके करण से लोकल कन अक्टिव अक्टिविटी गुजरात में हो रहा है और अगले दो दिन के लिए भी हो सकता है दो दिन का बाद डर्स्टिक रिडक्शन यानि थनश्रम अक्टिविटी होना भी बंद हो जाएगी और बारीश भी होने का संभावना बहत कम रहेगी गुजराश्टेट आजे ह होल बारीश हुआ है 841 मिलिमीटर रहन हुआ है जाकि अब बीत तक आज अपना गुजराश्टेट आजे होल में 19% एक्सेस रहन हुआ है